हलो स्टूडेंट्स स्वागे ततो डासदे यूट्यूब चैनल पहरी स्टेडिया उनलाइन थे अज दाज अपना टॉपिक है क्लास 6 दा 8.2 एक्सरसाइस लिनियर इक्वेशन इन वन वेरियेबल क्वेस्टन नमबर 3 अपने को स्टेट्मेंट टाइब क्वेस्टन ने स्टेट्मेंट टाइब क्वेस्टन आपका करना है तो सब तो पहले देखो क्वेस्टन की है 3 लेस देन 4 टाइमस नमबर इस 5 फाइड दा नमबर अपनू स्टेट्मेंट गिवन है statement तो अपा equation बनाओने है equation बनाओन तो बाद आपा अपा उनो solve करना है, होन देखो question की करया 3 less than, less than दा मतलब की दस्यासी minus करना 4 times 4 times दा मतलब 4 multiply and number, number आपा कोई भी let करांगे, is दा मतलब is equal to, is equal to किनना रखना है आपा 5, सब तो पहला आपा number let कर दें, let number be x आपा कुछ भी मान ले, x मान ले, आपा mostly x ही मान दें, ठीक है तो number आपा की मान ले, x होन आपा एक एक चीज़े नू लेख दें, पहला 4 times 4 times दा मतलब multiply number दा मतलब x less than दा मतलब minus किनना minus करना है, 3 is दा मतलब is equal to is equal to किनना रखना है, आपा 5 देखो, question की अपने कोल, 4 times times दा मतलब multiply number दा मतलब x less than दा मतलब minus 3 मतलब 3, is दा मतलब is equal to, is equal to किनना रखना है, 5 होन सब्तो पहला देखो, 4 नू x नाड़ multiply कीती, 4x minus 3 is equal to 5, होन सब्तो पहला एक चीज़े आण रखनी है, आपा 4x दे 3 नो minus नहीं कर सकदे, minus कदो कर सकदे हैं, जदो like term होनगे like मतलब 3 दे नाड़ भी x होनदा फिर minus होना सी, otherwise आपा minus नहीं कर सकदे तो आपा जो method कीता सी, systematic method of to solve linear equation ओन देखा आपनाड, आपा 3 नो बहला खतम करना, 3 नो के मैं खतम कीता जा साथ, यह minus वेच्च है आपा की करांगे, plus वेच्च है, कुछ add करांगे, किनना add करांगे आपा, 3 आपा लिखांगे add 3 to both side जे थे minus हैथा आपा add करांगे जे plus हैथा आपा minus करांगे होन देखो की आगया 4x minus 3 plus 3 is equal to 5 plus 3 मैं तो नो क्या सी math की करदा है, partial t नहीं करदा, math वे जेक साइड आपा left and side ते add कर रहे हैं, तर right side ते भी करना पहेगा, left ते minus कर रहे हैं, right ते भी करना पहेगा left ते multiply, right ते भी करनी पहेगी, left ते divide कर रहे हैं, right ते भी divide करना पहेगा, और देखो 3, 3, 3 की होगा, आपस्ट cancel 1, 3 minus 1 plus है ता आपस्ट की होगे, cancel so 4x is equal to 5 ते 3 किनना आगे, अपने को ला 8, देखो 5 नो 3 वे चैड कीता, किनना बन गया, 8 आपा ता only x दी value find करनी है ता आपा देखो, x देणल multiplex की पहा है, 4, इन्हों आपा खतम करना है, जो पर multiplex की पहा है, ता आपा की करांगे, divide करांगे ओके, ता आपा लिखांगे, divide divide both sides by 4 2 अपा किननल divide करांगे, 4 नल divide करांगे ता किनना आगे, अपने को ल, 4x by 4 8 by 4, 4 नल 4 की हो गया, cancel, only x बचया, 8 नो 4 नल divide कीता, सो किनना आगे, अपने को ल, 2 मतलब जो अपने number सी गा so number is 2, जो अपन number let कीता सी x, ओ किनना आगे अपने को ल, 2, हो देखो जा आपने चेक करिए, किनना 4 times आपने number, number की सी अपने को 2, less than, मतलब माइनस कीता किनना माइनस कीता, 3 4 तू जा, 8 8 माइनस 3 किनना आगे, 5 अपने को ल, भी results किनना आ रहा सी गा, 5 that is our answer, बिलकुल सही answer है, अपने को ल, number किनना आगे, 2 आगे, ओके, next question सो आपने को ल, कर देए, question number 5 question की कह रहा है find a number, which when multiplied by 13 is 117, केंदा ओ number पता करो, जिननों जदो 13 अड़ मल्टिप्लाई कर देया, ता किनना आएंदा है, 117, केंदा एक number पता करो, जिननों 13 अड़ मल्टिप्लाई करना है, ता अंस्वर किनना होदा है, 117, ता अपने लिखांगे कि, let number be x, number की लिखा मैं x होँ लिखा, find a number number की या, x, multiplied दा मतलब, multiply, किनने नाल multiply करनी है, 13, is दा मतलब, is equal to, is equal तूच किनना रखना पा, 117 देखो, x नू multiply कीती, 13, is equal to तूच किनना आगया, 117 x इंटू 13, ता किनना बढ़न गया, 13x, is equal 207, देखो, 13 नू x नाल multiply करिये, किनना बढ़न गया, 13x पर अपा की करना हुंद है, x नू कल ले शड़ना हुंद है, x नू आपा single कल ले शड़ना हुंद है, ता जो भी x दिनाल multiply चो नू आपा ही करांगे, खतम करांगे, खतम के मैं किता जा सकता है, divide both sides by 13, दोमा साइड अपा 13 अल की करांगे, divide करांगे, so that is 13x by 13 is equal to 117 by 13 मैं दोमे साइड math देवेच की करता, partiality नहीं हुंद ही, math एक पासे divide कर रहे है, दुझे पासे भी divide करेगा so 13 अल 13 की हो गया, cancel only x बचया 13 दे टेबल, 117 किनने थे हुंद है, 9 ते, so x is equal to 9, जा आपा check करिए, 9 नू जा आपा 13 नाल मल्टिप्ले करिए, 9 13 जाके 9 दे हंद है, 117 that is the answer, एसी अपने कोल question number 3, and question number 5, next video जापा question number 4, and question number 6 बारे discuss करांगे ये नो question थोड़े त्या आननल समझे कोगी statement टाइप, प्राब्लम है तानू पैल्ली वराया, सत्या आनले ननू जुरूर करना